आपके जीवन में ऐसा क्या हुआ कि आप जाति के प्रति इतने ऑब्सेशन और पैशन से इसकी तरफ, इसको समझाने में या इसकी, इसके बारे में चर्चा करने में आप इन्वॉल्व हो गए?
It's a recent phenomena to be honest. मैंने दस बीस साल पहले लगभग कास्ट पर काम करना शुरू किया।
क्यों? क्या वो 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 इन्फ्लेक्शन पॉइंट क्या था?
ट्रिगर पॉइंट ऐसा कुछ अलग से ट्रिगर पॉइंट नहीं था। दो चीज़ें थी, हम लोग जेंडर पे काम करते थे। मेरी पहली किताब जो आई वो मीडिया व स्त्री एक उत्तर विमर्श करके किताब आई, जो कि जेंडर एंड मीडिया पर बात कर रही थी। तो जेंडर भी एक आइडेंटिटी है। तो जब हम इस आइडेंटिटी में वी स्टार्टेड डाइविंग डीप, तो हमें समझ में आया कि जेंडर को आप तब तक नहीं समझ सकते जब तक आप ब्लैक्स को नहीं समझेंगे, रेस को नहीं समझेंगे।
हम्म।
और जब तक आप रे, रेस को समझना चाहते हैं आपको कास्ट भी समझनी पड़ती है। तो it is more of intellectual exercise to be honest. Experience के स्तर पर ऐसा कोई बड़ा एक्सपीरियंस नहीं समझ में आएगा, लेकिन हमने जब अपने साथ के दूसरे लोगों को, आई रिमेंबर वन एनेक्डोट, मैंने इंजीनियरिंग खत्म कर ली थी, मेरे साथ एक इंजीनियरिंग में दोस्त हुआ करता था, वो हैपेंड टू बी दलित। उसके घर में एक शादी थी और उस शादी में दिल्ली के पास में ही एक दादरी नाम की जगह, अगर आपको पता हो, बिल्कुल पास में ही है, ठीक है ना, सिकंदराबाद दरअसल, ये गाजियाबाद के पास में सिकंदराबाद है।
हम्म
हम वहाँ एक शादी में गए जो कि दोस्त की बहन की शादी थी। हम तीन या चार लोग उस समय बस वस में लद के जैसे होता है पहुँचे। और जब मैंने बस, दोस्त मेरे साथ में था एक दूसरा, हम लोगों ने वहाँ जाके पता करने की कोशिश की कि शादी कहाँ है, तो किसी से पूछा कि ये अमुक जगह कहाँ होगी, तो उसने उसकी जगह के लिए नाम दिया कुछ शायद भंगियों का मंदिर या इस किस्म का कोई नाम दिया। एंड द अदर पर्सन जो मेरे साथ था वो happened to be a Dalit, he felt very offended kind of, और वो देखो ये ये सब छोड़ो, बताओ कहाँ पर है, इस टाइप तरीके से। तो उस शादी में जब हम गए तब मैंने ये महसूस किया कि मेरे मतलब उस व्यक्ति ने जब मुझे हमें बताते हुए हमारी तरफ देखा तो हिकारत से, जाहिर है कि बेइज्जती से देखा कि उस शादी में जा रहे हैं ये, मतलब जाहिर है कि उसी जाति से होंगे, कौन अदरवाइज दलितों की शादी में जाता है। आ, मैं बाद में जब इस अपमान पर महसूस कर रहा था तब मैंने इस बात को महसूस किया कि मुझे ये शायद एक ही सेकंड के लिए हुआ और मेरे पास हमेशा एक शील्ड थी कि नहीं मैं तो इस जाति से नहीं हूं, ठीक है, मैं मतलब मैं I was tempted to use this कि खबरदार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तो, तो दिल्ली के लौंडे नए नए से, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुम्हें पता है मेरी जाति।
हम्म हम्म
I didn't say it thankfully. बाद में आई रियलाइज कि ये कहना कितना अपमानजनक और ज़्यादा होता, लेकिन मैं केवल एक सेकंड के लिए उस जाति के अपमान को सह रहा हूं और मेरी जाति उबल के बाहर आ जा रही है, जिसे सैकड़ों साल तक सहना पड़ रहा है और जिसके पास ये कोई शील्ड नहीं है कि वो एकदम बता दे कि ले मेरा नाम तो ये है, तेरी हिम्मत कैसे हुई। जस्ट थिंक अबाउट।
And that is one I mean these are small incidents anecdotes लेकिन इन सबसे आप अल्टीमेटली जब आप एहसास होते हैं कि जब तक आप अपने प्रिविलेजेस के प्रति एक बेसिक शर्मिंदगी से नहीं भरते हैं, क्योंकि वो प्रिविलेजेस आपको कहीं से चुरा कर ही मिले हैं, तब तक आपका मनुष्य बनने की यात्रा शुरू नहीं
right. पर आप इन प्रिविलेजेस को और आर्थिक तरफ भी एक्सटेंड करते हो या सिर्फ आप इसको जाति पे फोकस करते हो?
होती। Interestingly it started with the class thing क्योंकि विश्वविद्यालयों में जानबूझकर जाति तो पर तो दबाव दिया नहीं जाता था, मार्क्स का प्रभाव क्लास पे दिया जाता था।
okay. हम्म।
गरीब अमीर गरीब अमीर, ये ये वाली बात हमेशा सर्वहारा प्रोलेटेरिएट इधर हो गया और दूसरी तरफ जो है वो पूंजीपति हो गया, वो वाली टर्मिनोलॉजी में हम लोगों के समय में खूब बात होती थी।
जी।
ये वह समय जब अभी सोवियत संघ का विघटन होने वाला था, it was about to fall, I am talking about 90 to 93, तो 91 में होता है तो समझिए उससे पहले भी चल रहा था पेरेस्ट्रोइका ग्लासनोस्त, और ये वो पीरियड था।
हम्म।
तो क्लास तो हम लोगों को ज़्यादा सिखाई गई थी, हम लोगों को तो लड़कर इससे आगे निकलना पड़ा कि the class is not the only reality of the society, but you are right, class is an important reality, but you understand it is easy to transcend class, it is easy to transcend class.
It is. A small gesture changes everything.
आप थोड़ी सी चीज से अपनी क्लास को ट्रांसेंड कर सकते हैं, एजुकेशन क्लास से ट्रांसेंड कर सकती है, एंटरप्रेन्योरशिप क्लास से ट्रांसेंड कर सकती है, कोई सपोर्ट आपको क्लास से ट्रांसेंड कर सकती है। आपने केवल माइग्रेट कर लिया, आप बिहार से दिल्ली आ गए, आपकी जो, जो, जो मजदूरी है वो इतनी बढ़ जाएगी कि आपकी बिहार के संदर्भ में आपकी क्लास ट्रांसेंड हो जाएगी।
हाँ।
आप इंडिया से ऑस्ट्रेलिया चले जाइए, अमेरिका चले जाइए, आपकी क्लास ट्रांसेंड हो जाएगी। I remember in 1991 a colleague of mine, she studied in masters in US, वो हमारे साथ आई वापस, तो उसने कहा वहां तो हम गरीब थे क्योंकि स्टूडेंट थे, पैसा अरेंज अरेंज कर, लेकिन फिर भी हमारा लाइफस्टाइल जो था वो यहाँ के अपर मिडिल क्लास से बेहतर था।
हम्म।
You understand that the class can actually be transcended to some extent rather easily.
Correct.
हालांकि एक सीमा, सीमा के बाद इसमें भी मुश्किल आएगी, लेकिन फिर भी आपकी बात एकदम सच है कि class is an also an important marker. लेकिन भारत जैसे देश में क्लास और कास्ट सेपरेबल है नहीं जितना कहा जाता है।
हम्म।
बार बार आप कहें कि नहीं जी पासवान के बेटे को रिजर्वेशन क्या दिया, ऐसे ऐसे आपको 10 50 100 लोग मिल जाएंगे, लेकिन वो एग्जाम्पल नहीं है, वो एक्सेप्शंस हैं।
हम्म। हम्म।
हमारे गांव में, आप तो गांव से आते हैं, गांव देखा हुआ आपने, हमारे गांव में क्लास और कास्ट के बीच में एक पॉजिटिव कोरिलेशन है। Usually upper caste are better placed than usually lower class, parting bearing only a few exceptions, जिस केस में किसी वजह से परिवार के लोगों को रिजर्वेशन से, कोई सरकारी नौकरी मिलने से, लैंड होल्डिंग अभी भी चेंज नहीं हो रही है ज़्यादा, लेकिन उनसे थोड़ा बहुत फर्क पड़ गया। But I still believe breaking caste is far more difficult in India in comparison to breaking class.